आज मैं आपको स्किन वालों के लिए बहुती बैस्ट रहेगा इससे तो आपका कंप्लेक्शन फियर होगा और इसके लबाप में नहीं आएंगे घर्मिया आ रहे हैं तो इसके वालों के लिए बहुत से इशू हो जाते हैं तो चुप बहुत रहती है है फेस पर उइल जैसे लिए अधरी मिलाजाएं फिर सिंस्कार इशू हो जाता है कि इसके बर्वाबा भॉप इुपन हो जाते हैं और दो इसके वर्छेस हो जाता है मादान should वर इस सथ्पिए फेसलिएल निर्दिपर फेस्धिते होज्ड़ारी पैंड़िगों तो जब्लिकर क्लिए बौ वाइसी वाटनिक फेस्वाश और इसकिन वालों के लिए बहुत ही बैस्ट है हाइली रेक्मेंट में करूंगी गर्मियों के लिए ये तीन तरीके से आपकी स्किन के वर्क करेगा एक तो आपकी स्किन के वर्क काफी देर बात आएगा प्याच लेवल को बैलेंस करेगा माल्ड फर्मूला है ड्राइनेस नहीं लेकर आएगा और इसकेलावा मॉस्ट्राइजर फर्म करेगा प्याच लेवल को भी बरक्रार इसके में पाया जाता है मिल्क एक्सिनेक्ट जो सकीन की नूरिश करता है डर्ट को अंदर से खतम करता है इसके इलावा और को कंट्रोल करता है यह सारे चीज़ेस में मौझूद है मैंने इसको खुद से यूज़ किया है तो इसलिए मैं आपको यह रिकमेंट करूंगी थायलें का यह बनाएवा प्रोड़क्ट है बहुत ही बहुत ही बैस्ट है इसमें आपको और भी फ्लेवर मिलेंगे मेरे पास जो है यह मिल्क एकस्टेट का फ्लेवर है जो मुझे सकते हैं ऐस मुझे मील कृषलै चल्क करते हैं कि तो हम इसको प्लेज गाया है तो सबसे अपर इसकी पाई होती है तो आप इस मारतो घिल सानी है इसे देख सकते हैं इतना सा पलोग ए तो आपके प्रू प्र फेस डिन्या फो็र्य की इलिए बास या बहुत है कि रिखिस dość lucर करूंगी और इसका रजल इतना अच्छा है कि आपको फस्ट एप्लिकेशन में इसका रजल मिलेगा ट्राइक करके जरूर देखेगा गर्मियों में लिए बहुत ही बैस्त है और इसकीन वाले के लिए बहुत ऑसम है यह ड्या स्किन में इसको यूज कर सकते हैं लेकर सब्सक् कर्सका रहे बहुत हैं लेकर सकते हैं लेकर में लेकर सकते हैं